Hello students, कैसे हैं आप? आज हम डिस्कस कर रहे हैं इलेवेंथ क्लास की ऑर्गेनिक chemistry का एनसीईआरटी का लास्ट चैप्टर environmental chemistry. और दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। पहले इसमें से क्वेश्चन कम आते थे, लेकिन पिछले दो साल से इसमें क्वेश्चन ज्यादा आने लग गए हैं। एटलीस्ट एक क्वेश्चन तो इसमें आता ही है एग्जाम के अंदर। वैसे तो ये चैप्टर आप बायो में पढ़ चुके हैं, बायो में पढ़ लेते हैं आप इकोलॉजी वाले पोर्शन में, लेकिन फिर भी हम इसको यहां पर ब्रीफली डिस्कस कर रहे हैं environmental chemistry. देखते हैं इसके अंदर सबसे पहले हम इसमें डिस्कस कर रहे हैं एनवायरमेंटल पॉल्यूशन को। एनवायरमेंटल पॉल्यूशन इसको हम कह सकते हैं it is effect of undesirable changes in our surrounding that have harmful effect on plants, animal and human being. तो जो भी हम ये देखते हैं, जो भी हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं, जो भी हम सब्सटेंस uh, यूज करते हैं, इनके जो हार्मफुल इफेक्ट हैं, इन्हीं को हम कंसिडर कर रहे हैं एनवायरमेंटल पॉल्यूशन में। चलिए देखते हैं इसमें सबसे पहले है एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन। एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर जो हम जानते हैं कि एटमॉस्फेयर की जो कुछ लेयर्स होते हैं, लेयर्स कैसे, जैसे अगर हम सी लेवल से 10 किलोमीटर तक देखें तो इस, इस जो लेयर है इसको हम नाम दे देते हैं ट्रोपोस्फेयर। ट्रोपोस्फेयर और स्ट्रेटोस्फेयर इससे 50 किलोमीटर ऊपर। तो यहां पर ट्रोपोस्फेयर जो है एक्सटेंड है up to height of 10 kilometre from sea level. इसके अलावा हम देखें स्ट्रेटोस्फेयर जो है 10 kilometres to 50 kilometres from sea level. इसके बाद देखें ये जो अगर हम बात कर रहे हैं ट्रोपोस्फेयर की, स्ट्रेटोस्फेयर की, इसमें होता है nitrogen, oxygen, ozone and little H2O vapours. The presence of ozone, ये ओजोन किसमें मिलेगा अपने को? स्ट्रेटोस्फेयर में। और ये जो ओजोन है ये 99.5% हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज जो है इनको एब्जॉर्ब करने का काम करेगा, इसको अर्थ सरफेस पर नहीं आने देता, क्योंकि हार्मफुल इफेक्ट होता है अल्ट्रावायलेट रेज का, बहुत हाई एनर्जी वाले पार्टिकल्स होते हैं, रेज होती हैं। ट्रोपोस्फेरिक पॉल्यूशन हम इसमें अभी देख रहे हैं ट्रोपोस्फेरिक पॉल्यूशन, और ट्रोपोस्फेरिक पॉल्यूशन जो है ये किसकी वजह से होता है? Gaseous air pollutant and particle pollutants, particulate pollutant and gaseous air pollutant. Particle pollutant में जो होंगे सॉलिड पार्टिकल्स या ड्रॉपलेट्स होंगे, और गैसियस पॉल्यूटेंट में गैसेस होंगे। देखें इसमें पहले गैसियस एयर पॉल्यूशन या गैसियस एयर पॉल्यूटेंट की बात करते हैं, और इसमें सबसे पहले आता है SO2। SO2 जो है ये इंडस्ट्रीज जो है, इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा रिलीज होता है सल्फर डाइऑक्साइड, और इसका हार्मफुल इफेक्ट क्या है? Which cause respiratory disease, irritation to eye, resulting the fears and redness. तो सॉरी टीयर्स है ये, टीयर्स एंड रेडनेस। तो SO2 जो है ईयर आईज में इरिटेशन करता है और इस इरिटेशन की वजह से जो आईज हैं रेडनेस हो जाती हैं और इसके अंदर जो है टीयर्स, आंसू आने लग जाते हैं। SO2 जब एटमॉस्फेयर में बहुत ज्यादा हो जाता है, SO2 industries में बहुत यूज होता है। इसके अलावा due to burning of fossil fuel, fossil fuel यानी पेट्रोल डीजल ये सब जो होते हैं, इनकी बर्निंग से जो है nitrogen monoxide and nitrogen dioxide ये प्रोड्यूस होते हैं। क्या इफेक्ट होता है नाइट्रोजन ऑक्साइड नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का? The irritant red haze in the traffic and congestion congested place is due to oxide of nitrogen. तो अगर हम देखें, अगर हम किसी कंजेस्टेड एरिया में हैं या फिर हम ट्रैफिक के अंदर हैं, तो ट्रैफिक के अंदर जो होते हैं हमारे आईज में जो होता है रेडनेस आने लग जाती है, इरिटेशन आने लग जाता है। ये किस वजह से है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स की वजह से। नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड्स होते हैं ये इरिटेशन कोज करते हैं। और ये जो ट्रैफिक में होता क्या है, जो पेट्रोल डीजल बर्न हो रहा होता है उसका जो धुआं होता है वो हमारी आंखों में आता है, इससे हमें इरिटेशन होता है। उसमें मेनली कौन होते हैं? नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स। इसके बाद देखें NO2 is lung irritant. तो NO2 जो है ये लंग्स में इरिटेशन करता है, रेस्पिरेटरी डिजीज होती है इससे भी। इसके अलावा <clears throat> हाइड्रोकार्बन्स जो होते हैं, हाइड्रोकार्बन, गैसियस हाइड्रोकार्बन की बात करें, ये होते हैं कार्सिनोजेनिक। गैसियस हाइड्रोकार्बन कार्सिनोजेनिक होते हैं। कार्सिनोजेनिक यानी कैंसर प्रोड्यूस करने वाले। इसके बाद देखें कार्बन मोनोऑक्साइड। ये कार्बन मोनोऑक्साइड बनता कैसे है? जब हम किसी भी हाइड्रोकार्बन को, किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड को अगर हम बर्न करते हैं इनसफिशिएंट ऑफ ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, तो इनकम्प्लीट कंबशन कह सकते हैं इसमें हम, उससे मिलेगा अपने को कार्बन मोनोऑक्साइड। और ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड होता है ये हाईली पॉइजनस होता है। कैसे होता है पॉइजनस? कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड होकर कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। और इस कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन की जो एफिनिटी है, एफिनिटी जो है वो 300 टाइम्स ज्यादा स्टेबल होता है, ज्यादा स्टेबल होता है जिसकी बजाय ऑक्सी हीमोग्लोबिन की बजाय। यानी हीमोग्लोबिन का मेन फंक्शन क्या है? ऑक्सीजन को कैरी करने का, और उसी को कार्बन मोनोऑक्साइड ने कैप्चर कर लिया एक तरह से। कार्बन मोनोऑक्साइड ने उसी को कैप्चर कर लिया, तो इससे क्या होगा, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो होगी हीमोग्लोबिन की ये रिड्यूस हो जाएगी, और अगर हमारी बॉडी में ऑक्सीजन सप्लाई रिड्यूस हो जाएगी तो ये एक पॉइजन का ही काम कर रहा है, इसीलिए हमने कहा हाईली पॉइजनस। आपने सुना होगा कभी बंद कमरे में अगर मान लो कोई फायर या ये कहें आ, कुछ इस तरह का कोई इंस्ट्रूमेंट है जिसके अंदर एक तरह से कार्बन या फ्यूल का एक तरह से कंबशन हो रहा है, अगर रूम बंद है तो ऑक्सीजन की सप्लाई इनहिबिट हो जाएगी और ऑक्सीजन की सप्लाई इनहिबिट होगी तो कार्बन मोनोऑक्साइड का फॉर्मेशन होने लग जाएगा और इस तरह से वो एक पॉइजनस एंड एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाएगा। नेक्स्ट देखें इसके बाद में high level of carbon monoxide in blood. High जो लेवल है कार्बन मोनोऑक्साइड का, इससे क्या होता है, premature birth, premature birth and deformed babies. तो अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन है और वो अगर इस, इस एटमॉस्फेयर में आ गए तो ऐसे में प्रीमेच्योर बर्थ या फिर ये कहें इसके अंदर ये जो हो जाएगा डिफॉर्म्ड बेबीज, जो बेबीज होंगे उसमें डिफॉर्मेशन आ सकता है पॉइजनस एटमॉस्फेयर की वजह से। नेक्स्ट इसके बाद देखें कार्बन डाइऑक्साइड। वैसे तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है पॉल्यूटेंट नहीं होता, क्योंकि ये तो जो प्लांट्स हैं इनके लिए एक तरह से जो प्रीकर्सर है या ये रॉ मटेरियल का काम करता है CO2। लेकिन अगर CO2 भी, अगर इसकी भी कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाए तो हार्मफुल हो सकता है। बनता कैसे है? CO2 is released in atmosphere by respiration, respiration से CO2 release होता है। इसके अलावा burning of fossil fuel and also during volcanic eruption, तो वोल्केनिक जो ज्वालामुखी होते हैं इनसे भी CO2 release हो जाता है। Increase amount of CO2 in air is mainly responsible for global warming. तो ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है CO2। देखें इसमें, इसके बाद नेक्स्ट है particulate pollutants. Particulate pollutant, particulate यानी जिसमें हम कहें सॉलिड पार्ट्स हो या लिक्विड ड्रॉपलेट्स हो, these are minute solid particles और लिक्विड ड्रॉपलेट्स इन एयर। इसके एग्जांपल देखें तो इसको हमने पार्टिकुलेट पॉल्यूटेंट को दो कैटेगरी में डिवाइड किया है और यह है viable particulate and non viable particulate. Viable particulate जो होंगे ये लिविंग से रिलेटेड होंगे, लिविंग ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड, जैसे बैक्टीरिया, फंगस, मोल्ड्स, एल्गी, ये सब हो जाएंगे। नॉन वायबल क्या होंगे? जो नॉन लिविंग होंगे, और नॉन लिविंग में जैसे हम देख सकते हैं सिगरेट स्मोक, इसके अलावा हम देख सकते हैं dust, sand, fly ash, cement, sulphuric acid, mist, fume particulate, fume particulates, ये सब। तो these are non viable particulate. Non viable से नाम से ही पता चल रहा है जो नॉन लिविंग से रिलेटेड हो। इसके अलावा the effect of particulate pollutant are largely depends on the size of particle. जो पार्टिकल की साइज होगी, कितनी साइज है, उसी के ऊपर इसका जो हार्मफुल इफेक्ट है बॉडी पर, ये डिपेंड करेगा। इसके अलावा लेड एक और एग्जांपल है, lead used to be major air pollutant emitted by vehicles. तो व्हीकल्स में जो फ्यूल्स होता है, पेट्रोल डीजल जो होता है, इसमें लेड जो है ये मिलाया जाता है, ये प्रेजेंट होता है लेड, पेट्रोलियम में लेड प्रेजेंट होता है। जब पेट्रोल डीजल बर्न होते हैं, फ्यूल बर्न होता है, तो उसके साथ लेड भी रिलीज होता है और ये भी एक पार्टिकुलेट्स, ये भी एक पार्टिकुलेट पॉल्यूटेंट है।
नेक्स्ट देखें इसके बाद में स्ट्रेटो, ये तो था ट्रोफोस्फेरिक पॉल्यूशन, ये तो वो था जो हम ग्राउंड लेवल पर देख रहे थे, ठीक है ना, ग्राउंड लेवल जो अर्थ जीरो टू टेन किलोमीटर वाला एरिया था उसमें। अब हम आते हैं थोड़ा सा ऊपर स्ट्रेटोस्फेयर में। स्ट्रेटोस्फेयर पॉल्यूशन जो होता है ये होता है मेनली क्लोरोफ्लोरोकार्बन या ये कहें फ्रियोन की वजह से, और फ्रियोन की वजह से क्या होता है, ओजोन डिप्लेशन होता है। तो यहां पर हम देखें stratospheric pollution is due to the depletion of protective ozone layer. तो ओजोन लेयर जो है, जो हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में कहा था, अल्ट्रावायलेट रेज से प्रिवेंट कराते हैं, और इसी में डिप्लेशन होने लग जाता है। क्यों होता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है ये कंबाइंड हो जाता है ओजोन के साथ, और ओजोन का डिकम्पोजिशन ऑक्सीजन में कर देंगे, ऑक्सीजन में O2 में कन्वर्ट कर देंगे ओजोन को। तो ओजोन जब वहां से डिप्लेशन होने लग जाएगा, वो जो लेयर है वो थिन होती चली जाएगी, इसी को बोलते हैं ओजोन होल। यहां पर देखें क्लोरोफ्लोरोकार्बन का एक एग्जांपल लिया, सबसे कॉमन एग्जांपल है, इसको हम फ्रियोन 12 भी बोलते हैं, फ्रियोन 12 क्लोरोफ्लोरोकार्बन को यहां पर C F two C L two. ये अल्ट्रावायलेट रेज की प्रेजेंस में क्लोरीन फ्री रेडिकल में कन्वर्ट होंगे। ये क्लोरीन फ्री रेडिकल जो होगा ये ओजोन को O2 में कन्वर्ट करेगा। इसके अलावा इस प्रोसेस में जो ClO फ्री रेडिकल है ये भी बनेगा और ये भी ओजोन को कन्वर्ट कर देगा O2 में। तो ये जो फ्री रेडिकल है क्लोरीन फ्री रेडिकल, ये कन्वर्ट करता है ओजोन को ऑक्सीजन में। नेक्स्ट इसके बाद देखें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ग्लोबल वार्मिंग, जिसकी हमने CO2 के इफेक्ट में बात भी की थी। क्या होता है ग्लोबल वार्मिंग? इसको हम ग्रीन हाउस इफेक्ट भी बोलते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट या ग्लोबल वार्मिंग। इसका एक सिंपल एग्जांपल देखें, जैसे जो कार होती है, व्हीकल जो होते हैं, कार जो है, कार में अगर आपने जो साइड मिरर्स है, शीशे जो हैं, ग्लासेस हैं, अगर वो लगा रखे हैं और ऐसे में अगर हमने उसको धूप में बाहर खड़ा कर दिया तो ऐसे में क्या होगा, जो सनलाइट अंदर आएगी कार के अंदर, अंदर तो आ जाएगी सनलाइट, लेकिन वो जो हीट प्रोड्यूस करेंगे अंदर आकर, वो हीट बाहर नहीं निकल पाएगी। यानी जो ग्लासेस हैं वो ग्लासेस क्या होंगे, जो हीट के सनलाइट के लिए तो ट्रांसपेरेंट होंगे लेकिन हीट के लिए नहीं होंगे। तो अंदर जो होगा, कार के अंदर इतनी ज्यादा हीट प्रोड्यूस हो जाती है कि जब हम उसमें अंदर जब बैठने कोशिश करते हैं तो बैठा भी नहीं जाता, इतना ज्यादा हीट। बस यही है ग्रीन हाउस इफेक्ट। यहां पर जो ग्लास का काम करता है कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 जो होता है ये ट्रांसपेरेंट होता है सनलाइट के लिए, यानी सनलाइट को तो एब्जॉर्ब कर लेगा लेकिन जो हीट प्रोड्यूस हुई है उस हीट को बाहर नहीं जाने देगा। और इस तरह से क्या होगा, सराउंडिंग में अर्थ पर जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज होने लग जाएगा। इसी को हम कहेंगे global warming. Green house effect क्यों कहा हमने? क्योंकि CO2 सीधा सीधा रिलेटेड है प्लांट से। तो यहां पर हम कहें About 75% of solar energy, solar energy का जो 75% पार्ट है वो अर्थ पर एब्जॉर्ब हो जाता है किसके, किसके through? By earth, by the earth surface which increase its temperature. Earth surface उसको एब्जॉर्ब कर रहे हैं। अब इसमें क्या होगा, इसमें ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी हैं? Green house gases CO2, methane, ozone, CFC, water vapour, N2O, ozone, ये सब इसके अंदर गैसेस है, ग्रीन हाउस गैसेस। इसमें सबसे जो मेजर पार्ट है वो CO2 का है, देन CH4 का। क्वेश्चन आ चुका है AIPMT में, जब नीट से पहले AIPMT हुआ करते थे तो वहां पर ग्रीन हाउस गैसेस का ये कंपोजिशन आ चुका है, कौन कितना परसेंट होगा। इसके बाद नेक्स्ट देखें CO2 मॉलिक्यूल के बारे में देखते हैं। CO2 molecule trap heat as they are transparent to sunlight but not to the heat radiation. CO2 molecule trap कर लेते हैं इन सनलाइट को और ट्रांसपेरेंट होते हैं सनलाइट के लिए, बट हीट को वापस रिलीज नहीं करते। CO2 is the major contributor to the global warming, जैसा हमने अभी डिस्कस किया है। इसके बाद नेक्स्ट जो है एसिड रेन, नेक्स्ट है एसिड रेन। और एसिड रेन जो होगा, एसिड रेन क्या है, नाम से पता चल रहा है, रेन बरसात हो रही है, एसिड मतलब उसमें एसिड मिक्स होके आ रहा है। अब ये एसिड आ कहां से रहा है, तो हम देखें एसिड रेन किसको कहेंगे, जब पीएच जो होता है रेन का, वाटर, रेन वाटर का जो पीएच होता है, अगर वो five point six, 5.6 जो है इसके आसपास पहुंच जाए, 5.6 के आसपास, तो हम इसको कहेंगे एसिडिक रेन। 5.6 के आसपास पहुंचने लग जाए तो ये एसिडिक रेन बन जाएगा। हो, ये बनता क्यों है? Oxides of sulphur, nitrogen and carbon cause acid rain. Sulphide, nitrogen, जैसे SO2, SO3, NO2, ये सब जो होते हैं sulphide, sulphide, sorry, sulphur, nitrogen, carbon के जो ऑक्साइड्स होते हैं, जैसे ही कोई भी ऑक्साइड है, सल्फ, SO2 की बात करते हैं हम, SO2 एटमॉस्फेयर में बहुत होता है, जो इंडस्ट्रियल जो होते हैं, इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है एक तरह से, जो गैसेज होती हैं इंडस्ट्री में, जो SO2 बाहर निकलती है, यही SO2 जो होती है वाटर के साथ कंबाइंड होकर H2SO3 बना लेते हैं। SO3 जो होगा वो H2SO4 बना लेगा। इसी तरह से नाइट्रोजन ऑक्साइड जो होते हैं वो नाइट्रिक एसिड, नाइट्रस एसिड, इन सब में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब ये, ये जो रिएक्शन होती है वो एयर में हो जाती है। एयर में हमारे पास ऑक्साइड्स हैं, एयर में यहां पर वाटर ड्रॉपलेट्स आ रही हैं रेन के थ्रू, और ये कंबाइंड होकर जब अर्थ सरफेस पर पहुंचती हैं तब तक एसिड बन चुका होता है, और इसी को हम कहते हैं एसिड रेन। इसका हार्मफुल इफेक्ट जो ऑब्जर्व किया गया है वो ऑब्जर्व किया गया है ताजमहल पर। ताजमहल जो कि मार्बल से बना हुआ है, और मार्बल जब, मार्बल पर जब एसिड, यहां पर एसिडिक रेन जो इससे टकराते हैं तो इससे क्या होता है, एक रिएक्शन होती है जो मार्बल कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम कार्बोनेट पर जब H2SO4 गिरेगा तो ये कैल्शियम सल्फेट H2O और CO2 में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका इफेक्ट क्या होगा? इसका इफेक्ट होगा कि जो मार्बल है वो डिसफिगर्ड हो जाता है और मार्बल जो होता है वो डिसकलराइज होने लग जाता है। इसके अलावा लस्चर उसकी चली जाती है, लस्चर चली जाती है, यानी जो चमक थी उसके अंदर, लस्चर जो थी, इसके अलावा उसका कलर डिसअपियर होने लग जाता है और इसके अलावा वो जो सरफेस है वो उसकी डैमेज होने लग जाती है। तो ये एसिडिक रेन का एक एग्जाम्पल है ताजमहल, जो इसका एक हार्मफुल इफेक्ट है। स्मोग, स्मोग नाम से पता चल रहा है, स्मोक प्लस फोग, स्मोक, ठीक है ना। तो ये ये स्मोक क्या है? Mixture of smoke and fog, fog और स्मोक का मिक्सचर। ये दो कैटेगरी में हमने इसको डिवाइड किया है। सबसे पहला है क्लासिकल स्मोक, नाम दिया गया इनको क्लासिकल स्मोक, जो है मिक्सचर है स्मोक का, फोग का, smog, fog and SO2, sulphur dioxide. Classical का मतलब जो नॉर्मली अपने को देखने को मिलता है, occurs in cold cool humid climate, ठीक है ना। तो जो कूल एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होता है यहां ये क्लासिकल स्मोक बनेगा। और यहां पर हम देखें ये जो है ये रिड्यूसिंग मिक्सचर होता है, रिड्यूसिंग स्मोक भी कह सकते हैं क्लासिकल स्मोक को। नाउ नेक्स्ट है फोटोकेमिकल स्मोक, फोटोकेमिकल स्मोक। और जो फोटोकेमिकल स्मोक है ये रिजल्ट, ये किसका रिजल्ट है? ये है एक्शन ऑफ हाइड्रो का, एक्शन ऑफ सनलाइट। सनलाइट का इफेक्ट होता है अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन पर। तो जो अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है इन पर सनलाइट का इफेक्ट होगा और साथ में नाइट्रोजन ऑक्साइड्स पर, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स और हाइड्रोकार्बन इसमें इसके कंपोनेंट होंगे सनलाइट की प्रेजेंस में। और ये जो होगा warm dry and sunny climate, जैसा हमने कहा सनलाइट, सनलाइट का मतलब एटमॉस्फेयर कैसा होगा अगर सनलाइट ज्यादा है तो, तो सनी यानी कि जिसमें ज्यादा लाइट होंगी, वार्म एंड ड्राई। तो फोटोकेमिकल स्मोक ये हाइड्रोकार्बन इसमें मेन पार्ट होते हैं। क्लासिकल स्मोक इसमें फोग, स्मोक और SO2 part होते हैं। इसके अलावा क्लासिकल स्मोक जो होता है वो रिड्यूसिंग होता है और फोटोकेमिकल स्मोक जो होता है वो ऑक्सीडाइजिंग होता है। यहां पर फोटोकेमिकल स्मोक जो होता है ये सनलाइट की इफेक्ट्स हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, ये तो था एयर पॉल्यूशन। अब हम आते हैं सेकंड पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन पर। वाटर पॉल्यूशन जो है इसमें जो क्या क्या रीजन होते हैं, क्या क्या कॉज होते हैं। सबसे पहला कॉज है पैथोजेंस। वाटर के अंदर पैथोजन आएंगे कहां से? पैथोजन कौन कौन होते हैं? बैक्टीरिया एंड अदर ऑर्गेनिज्म। आते कहां से ये? Organism that enter water फ्रॉम डोमेस्टिक सीवेज, तो जो डोमेस्टिक सीवेज होता है इसमें से पैथोजन जो होते हैं वाटर में एंटर कर जाते हैं। And animal excreta, animal excreta जो भी होते हैं, एनिमल जो जैसे एनिमल जो इसके अंदर देखें फीकल मटेरियल या इस तरह का जो भी एक्सक्रीटरी मटेरियल है, इनसे ह्यूमन एक्सक्रीटा भी हो सकता है, सीवेज में ये भी काउंट हो जाता है। Human excreta contain bacteria such as E coli, Escherichia coli, E coli, Streptococcus, इसके अलावा Streptococcus faecalis which cause gastrointestinal disease. तो जो ई कोलाई या फिर यहां पर स्ट्रेप्टोकोकस फिकेलिस जो है, ये जो जब वाटर के अंदर मिक्स हो जाते हैं या ये कहीं सीवेज के अंदर जो आ जाते हैं, और यही अगर वाटर ड्रिंकिंग पर्पस में यूज कर लिया जाए किसी भी किसी से भी, तो यहां पर क्या हो जाएगा, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिजीज होने लग जाएंगी, यानी पेट की बीमारियां होने लग जाएंगी, सिंपल सी कहें तो हम, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट है पैथोजेंस के बाद में है ऑर्गेनिक वेस्ट। ऑर्गेनिक वेस्ट कहां कहां से मिलेंगे अपने को? ऑर्गेनिक वेस्ट जो होते हैं leaves, grasses, traces, excessive phytoplankton growth. तो जैसे हम देखते हैं जो भी लीव्स या फिर ग्रासेस जो होते हैं, जब ये वाटर के अंदर पानी में जब बह के चले जाते हैं पानी के अंदर, तो उसमें भी पोल्यूशन क्रिएट करते हैं ये। इसके अलावा एक्सेसिव फाइटोप्लैंक्टन, जो पानी के अंदर जो प्लांट्स जो ग्रो करते हैं, जो हमारे लिए अनडिजायरेबल है, वो भी एक तरह से ऑर्गेनिक वेस्ट है। इसके अलावा if the concentration of dissolved oxygen, अब एक वर्ड है यहां पर डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन, वाटर के अंदर ऑक्सीजन डिसॉल्व रहता है, और ये जो वाटर के अंदर जो भी एनिमल्स रहते हैं, एनिमल जो रहते हैं वाटर के अंदर, फिशेज जैसे, तो इनके लिए ये ऑक्सीजन जो होता है, ये डिसॉल्व ऑक्सीजन, यही ऑक्सीजन सप्लाई करने का काम करता है रेस्पिरेशन के लिए। अगर ये डिसॉल्व ऑक्सीजन जो है, अगर हमने इसमें प्लांट ग्रो कर गई ज्यादा, अनडिजायरेबल प्लांट या फिर जो सीवेज मटेरियल चला गया, तो जो बैक्टीरिया होंगे उस वाटर के अंदर, वो बैक्टीरिया क्या करेंगे, उनको डिकम्पोज करेंगे। किसको? ऑर्गेनिक वेस्ट को। और डिकम्पोज करने के लिए उनको भी ऑक्सीजन चाहिए डिकम्पोज करने के लिए, और जो ऑक्सीजन उनको रिक्वायर्ड होती है ऑर्गेनिक मटेरियल को डिकम्पोज करने के लिए, उसको हम नाम दे देते हैं biochemical oxygen demand, BOD, biological oxygen demand. और अगर ये बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड 6 ppm से नीचे रह जाते हैं, बिलो 6 ppm, ठीक है ना, बिलो 6 ppm अगर यहां पर डिसॉल्व ऑक्सीजन है, डिसॉल्व ऑक्सीजन अगर बिलो 6 ppm है, तो ऐसे में क्या होगा, जो फिश है वो उनकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी, फिश की ग्रोथ नहीं हो पाएँगी। कब? जब यहाँ पर जो डिजोल्व ऑक्सीजन है 6 ppm से नीचे रह जाए। तो हम देखें amount of oxygen required by bacteria to break down the organic matter present in a certain volume of a sample of water is called biochemical oxygen demand. तो बैक्टीरिया से जो अमाउंट रिक्वायर्ड होती है ये सब है इसके अंदर। तो डिजोल्व ऑक्सीजन जो है 6 ppm जो है इससे ऊपर ऊपर रहना चाहिए। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट हम देख रहे हैं इसके बारे में कि amount of biological oxygen demand, अगर ये वाटर के अंदर जो हम water is measure of the amount of organic material in water, इसका मतलब ये हो गया, देखो अगर मान लो हमें ज्यादा बीओडी ज्यादा है, डिजोल्व ऑक्सीजन नहीं, bio biochemical oxygen demand, dissolve oxygen तो ज्यादा है तो अच्छा है क्योंकि वो ज्यादा ऑक्सीजन होगा तो इजीली अवेलेबल हो जाएगा सबको, लेकिन अगर बीओडी ज्यादा है तो उल्टा हो जाएगा। बीओडी ज्यादा इसका मतलब ये हो गया कि बैक्टीरिया को ज्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट पड़ रही है ऑर्गेनिक वेस्ट को डिकम्पोज करने के लिए। तो हम समझ सकते हैं कि ऑक्सीजन जो ऑर्गेनिक मटेरियल वो कितना ज्यादा होगा। भाई जितना ज्यादा ऑर्गेनिक मटेरियल होगा उतनी ही ज्यादा रिक्वायरमेंट होगी ऑक्सीजन की, जो उतनी ही ज्यादा बीओडी होगी। अगर ये बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड 5 ppm जो है इससे कम है तो हम कहेंगे वाटर क्लीन है, बस 5 ppm required है, इसका मतलब है कि उसमें क्लीन वाटर है, बहुत कम रिक्वायरमेंट है ऑक्सीजन की डिकम्पोज करने के लिए, यानी ऑर्गेनिक मटेरियल कम है। लेकिन अगर ये हाई पॉल्यूटेंट है तो 17 ppm या इससे ज्यादा तक पहुँच जाता है, इसका मतलब उसमें ऑर्गेनिक वेस्ट बहुत ज्यादा आ चुके हैं। नेक्स्ट इसके बाद देखें केमिकल पॉल्यूटेंट। केमिकल, अभी तक तो हम देख रहे थे ऑर्गेनिक वेस्ट, ऑर्गेनिक वेस्ट, अब केमिकल वेस्ट देखते हैं। तो केमिकल वेस्ट में अगर हम बात करते हैं water soluble inorganic chemical such as cadmium, mercury, nickel, तो ये सब जो होते हैं कैडमियम, मरकरी, निकल, ये एक हार्मफुल इफेक्ट लगाते हैं। अगर इसमें देखें तो ये जो मेटल्स हैं कैडमियम, मरकरी, निकल, ये डैमेज करते हैं किडनी को, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को, लिवर को, इन सबको ये इसको डैमेज करते हैं कैडमियम, मरकरी और निकल। कैडमियम, मरकरी के बारे में कहा जाता है कि जापान में एक डिजीज हुई थी, मिनामाटा डिजीज, जिससे वाटर के अंदर बहुत ज्यादा जो एनिमल्स थे वो बहुत ज्यादा एनिमल्स की डेथ हो गई थी, मिनामाटा डिजीज। चलिए नेक्स्ट देखें, दीज मेटल्स कैन, ये हो गया। इसके बाद NaCl and calcium chloride जो कॉमन सॉल्ट्स हैं, NaCl and calcium chloride are used to melt snow and ice in the colder climate. तो जो कोल्डर क्लाइमेट्स होते हैं जहाँ पर अब स्नो बहुत ज्यादा डिपॉजिट हो जाती है, अगर वो स्नो वहाँ से रिमूव करनी हो तो NaCl या कैल्शियम क्लोराइड जो है वहाँ पर यूज होते हैं केमिकल्स, और वो सीधा वाटर के अंदर ही आएँगे इसके बाद में।
नेक्स्ट इसके बाद petroleum products pollute make source of water, तो ये वाटर पॉल्यूशन का सोर्स हो सकते हैं पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पॉल्यूटेंट। कैसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट कैसे होंगे? क्योंकि जो पेट्रोलियम रिफाइनरी होती है वो जनरली, जनरली सी एरियाज में होती है। जो पेट्रोलियम रिफाइनरी होती है उससे जो वेस्ट निकलता है केमिकल्स वो सीधा ओशियंस में जाता है, तो ओशियंस जो होते हैं वो पॉल्यूटेंट, वो उसमें पॉल्यूशन होने लग जाएगा। तो ओशियंस का जो पॉल्यूशन है केमिकल्स वाला, उसका एक मेन रीजन है पेट्रोलियम रिफाइनरी। चलिए नेक्स्ट देखें इसके बाद में पेस्टिसाइड्स। पेस्टिसाइड्स जो होते हैं ये भी वाटर पॉल्यूशन का एक रीजन है। Pesticide that drift down from sprays and यहां पर देखें हम रन ऑफ फ्रॉम लैंड्स। तो जो लैंड्स पर जो हम पेस्टिसाइड यूज करते हैं क्रॉप्स के अंदर स्प्रे करते हैं, तो स्प्रे जब हम करते हैं तो वो डायरेक्ट वाटर के अंदर चला जाता है, या फिर जब जैसे बरसात होती है, इसमें रेनफॉल होता है तो या इरिगेशन करते हैं तो इरिगेशन में भी यही होता है कि वाटर जो होता है फ्लो करता है, तो वो जो पेस्टिसाइड्स होते हैं वो भी फ्लो करके सीधा वाटर के अंदर चले जाते हैं, ठीक है ना। पेस्टिसाइड जो होते हैं जब वाटर फ्लो होता है, जहां वाटर फ्लो होगा तो वहां मिक्सिंग होने लग जाएगी यहां पर, तो पेस्टिसाइड भी एक यहां पर हम कहें कि वाटर पॉल्यूशन का एक रीजन है। नेक्स्ट है polychlorinated biphenyl compound. Polychlorinated PCB जिसको हम कहते हैं polychlorinated biphenyl compounds which are used as cleaning solvent. Cleaning solvent की तरह काम में लेते हैं इनको, पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल कंपाउंड को, डिटर्जेंट एंड फर्टिलाइजर्स। तो इनका क्लींजिंग एजेंट, डिटर्जेंट, फर्टिलाइजर इन सब में यूज होता है। PCB are suspected to be carcinogen, यानी पीसीबी को भी सस्पेक्ट किया गया है कि ये भी कैंसर प्रोड्यूसिंग है शायद, ये ऐसा सस्पेक्ट किया गया है इनमें। फर्टिलाइजर कंटेन फॉस्फेट, फर्टिलाइजर में फॉस्फेट होता है क्योंकि फॉस्फेट जो होता है ये प्लांट ग्रोथ को एनहांस करता है। फर्टिलाइजर जो होता है प्लांट ग्रोथ को अच्छा बनाए रखता है, ठीक है। लेकिन जब यही फॉस्फेट वाटर में चला जाता है, पानी में चला जाता है, तो वाटर के अंदर भी प्लांट ग्रोथ को इंक्रीज कर देता है, और वाटर के अंदर जो अनवांटेड प्लांट्स वो इकट्ठा हो जाएंगे तो वो बीओडी को इंक्रीज करेंगे। तो यहां पर हम देखें फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर में जो फॉस्फेट होता है ये जब वाटर में चला जाएगा तो एल्गी ग्रोथ होने लग जाएगी, एल्गी, एल्गी ग्रो करने लग जाएंगे, और वो ये कहें कि which reduces oxygen concentration in water, dissolve oxygen जो है उसको वो रिड्यूस कर देंगे, डिसॉल्व ऑक्सीजन को रिड्यूस कर देंगे। तो इस तरह से फर्टिलाइजर जो फॉस्फेट होता है ये भी, अब जिसे अगर एल्गी ने अगर मान लो ग्रोथ कर लिया, एक अगर ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहा है, इसका मतलब वो दूसरे ऑर्गेनिज्म की ऑक्सीजन को इनहिबिट कर रहा है। जैसे एल्गी ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर रहा है तो जो फिश उसमें है उनको ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिल पाएंगे। यानी एल्गी की ग्रोथ की वजह से जो एनिमल्स की ग्रोथ है वो इनहिबिट हो जाती है। और ये जो इनहिबिशन होता है, द प्रोसेस, ये हम देखो इसके टर्म यूज कर रहे हैं इसी चीज के लिए, the process in which nutrient enriched water bodies, water bodies में जो न्यूट्रिएंट हैं support dense plant pollution population. तो ये जो हमने न्यूट्रिएंट मिलाए हैं फर्टिलाइजर के, ये जो प्लांट जो हैं उनकी पॉपुलेशन को तो डेंस कर देंगे, but which kills animal life by depriving it of oxygen and result in subsequent loss of biodiversity. यानी बायोडाइवर्सिटी का लॉस कैसे हो रहा है कि ये तो ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लें और एनिमल जो होते हैं वो किल होते जा रहे हैं। तो इसी को हम एक नाम दे दिया यूट्रिफिकेशन। यूट्रिफिकेशन क्या है? प्लांट ग्रोथ करके और एनिमल ग्रोथ को रिड्यूस करना एक्वस में, वाटर के जो एटमॉस्फेयर है इसके अंदर। इंपॉर्टेंट लाइन है ये, जेईई मेंस में ये क्वेश्चन आ चुका है यूट्रिफिकेशन का। नेक्स्ट देखें इसके बाद में वाटर पॉल्यूशन के अंदर ही जैसे हमने कहा केमिकल्स भी बहुत सारे होते हैं, सॉल्ट्स भी होते हैं, मिनरल्स भी होते हैं। तो हमने क्या किया है, एक स्टैंडर्ड बना रखा है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स बना रखे हैं, जिसमें कि अगर इतना कोई केमिकल है तो वो यूज, वो बेनिफिट, उसमें कोई हार्मफुल नहीं है। तो जैसे फ्लोराइड्स, फ्लोराइड की जो लिमिट डिसाइड कर, पहले तो ये देख लेते हैं कि फ्लोराइड की डेफिशिएंसी से क्या हो जाता है। तो फ्लोराइड की डेफिशिएंसी से जो एनिमल होता है वो डिके होने लग जाता है। यानी फ्लोराइड एनिमल, इनेमल जो होता है टीथ के अंदर, इसकी ग्रोथ के लिए जरूरी है, टीथ के लिए। तो ये टूथ डिके होने लग जाता है। क्यों होने लग जाता है? क्योंकि इनेमल जो होता है ये सॉरी इनेमल को स्ट्रोंग बनाता है फ्लोरीन। अगर फ्लोरीन होगा तो इनेमल स्ट्रोंग बनेगा कैल्शियम फ्लोराइड की वजह से, कैल्शियम फॉस्फेट कैल्शियम फ्लोराइड की वजह से। लेकिन अगर फ्लोराइड नहीं है तो टूथ डिके होने लग जाएगा, इनेमल जो होता है वो वीक होने लग जाता है। इनेमल, इनेमल वैसे हार्डेस्ट पार्ट है अपनी बॉडी का, ये यहां से वीक होने लग जाएगा एफ माइनस की कंसंट्रेशन। लेकिन जब ये कंसंट्रेशन नॉर्मल से ज्यादा हो जाती है तो ऐसे में क्या होता है, जो टीथ होते हैं ये येलोइश कलर के होने लग जाते हैं, फ्लोराइड जो होता है वो टूथ पर डिपॉजिट होने लग जाता है। ठीक है, ब्राउन मोल्टिंग ऑफ टीथ। तो टीथ जो होता है उसको जो कलर है वो एक तरह से डिसकलर्ड होने लग, मतलब कलर जो होते हैं वो डिसफिगर होने लग जाता है इसका, जब कंसंट्रेशन 2 ppm, यानी फ्लोराइड की जो हमने स्टैंडर्ड कंसंट्रेशन बता रखी है वो है 2 ppm। अगर 2 ppm से कम है, यानी अगर फ्लोराइड एब्सेंट है तो भी अच्छा नहीं है, और अगर 2 ppm से ज्यादा है तो भी अच्छा नहीं है। फ्लोराइड होना चाहिए 2 ppm तक। नेक्स्ट है लेड। लेड वैसे हमने एयर पोल्यूशन में भी बात की थी लेड की। लेड की जो अपर लिमिट है, हायर लिमिट है, वो है ड्रिंकिंग वाटर में 50 ppb। यहां तो ppm था ऊपर, ये ppb। ppm यानी पार्ट पर मिलियन और ppb यानी पार्ट पर बिलियन। ये मिलियन है, ये बिलियन है, ppb ये मैक्सिमम यूनिट है, इसकी लिमिट है। नेक्स्ट है सल्फेट। सल्फेट की जो हायर लिमिट है वो लिमिट हमने डिसाइड कर रखी है 500 ppm, लेकिन अगर 500 ppm से ज्यादा हो जाएगा तो ऐसे में लेक्सेटिव इफेक्ट, लेक्सेटिव इफेक्ट जैसे हम कहते हैं ना उल्ट, इसमें दस्त लग जाना, तो जो लेक्सेटिव इफेक्ट है इसमें दस्त लगने लग जाते हैं, लूज मोशन होने लग जाते हैं सल्फेट की हायर लिमिट से। इसके बाद नेक्स्ट है नाइट्रेट्स। नाइट्रेट और नाइट्रेट जो होते हैं इनकी अपर लिमिट ड्रिंकिंग वाटर में वो है 50 ppm। अगर 50 ppm से ज्यादा हो जाएगा तो एक डिजीज होती है मेथेमोग्लोबिनेमिया, जिसको हम बोलते हैं मेथेमोग्लोबिनेमिया, ठीक है ना, मेथेमोग्लोबिनेमिया, और इसी को एक नाम देते हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो यहां पर मेथेमोग्लोबिनिया और या ब्लू बेबी, इसका मतलब ये होता है कि जो बॉडी का कलर होता है ब्लूइश होने लग जाता है, ठीक है ना, ब्लू बेबी सिंड्रोम। नेक्स्ट इसके बाद में देखें, ये था वाटर पॉल्यूशन के अंदर कुछ स्टैंडर्ड। अब हमने मेटल्स के कुछ और स्टैंडर्ड डिसाइड कर रखे हैं <clears throat> जो मैक्सिमम कंसंट्रेशन ppm में है। Fe point two, manganese point zero five, aluminium point two, copper three point zero, zinc three point zero और कैडमियम zero zero five, point zero zero five. तो ये इनके स्टैंडर्ड यूनिट्स हैं अदर मेटल्स की। नेक्स्ट देखें इसके बाद वाटर पॉल्यूशन के बाद नेक्स्ट है soil pollution. Soil pollution, soil pollution में क्या होगा, सबसे पहले तो क्या-क्या जो होते हैं जो सॉइल पॉल्यूशन करते हैं, कौन-कौन वो पॉल्यूटेंट होते हैं। तो सबसे पहले हम देखें इंसेक्टिसाइड्स। इंसेक्टिसाइड, अब ये इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, हर्बिसाइड, ये सब हम क्रॉप के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है ना, क्रॉप में यूज करते हैं इनको, क्रॉप में हर्बिसाइड और ये सब। तो ये जो होंगे, जितना हम पेस्टिसाइड वगैरह यूज करते हैं, ये वाटर के जब यूज तो हम कर रहे हैं क्रॉप के लिए, एनहांस करने के लिए, या ये कहें पेस्ट जो है पेस्ट कंट्रोल के लिए, लेकिन यही सॉइल के अंदर डिपॉजिट होने लग जाते हैं।
Prior to world war second, second world war से पहले, सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले निकोटिन का यूज किया जाता था as a pest control, second world war से पहले। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, after world war second, DDT का यूज होने लग गया, डीडीटी, और डीडीटी वेरियस क्रॉप डिजीजेज में यूज हो गया। लेकिन जो ये, यहां पर हम कहें डीडीटी जो होता है, इसमें जो पेस्टिसाइड होते हैं ये रेसिस्ट होने लग जाते हैं इस डीडीटी से, या ये कहें इसका एक हार्मफुल इफेक्ट ये भी है कि ये डिपॉजिट होने लग जाता है लिविंग बॉडीज के अंदर और परमानेंट होने लग जाता है, रेसिस्ट हो जाता है, परमानेंट होने लग जाता है। नेक्स्ट देखें, pesticide are basically synthetic toxic chemicals with economical repercussive, ठीक है ना, यानी ये इकोनॉमिकल जो होते हैं, सॉरी इकोलॉजिकल जो होते हैं, इकोलॉजिकल जो यहां पर हम कहें, जिसको हिंदी में कहें तो दुष्परिणाम होने लग जाते हैं इकोलॉजिकली, तो यहां इकोलॉजिकली हार्मफुल इफेक्ट आने लग जाते हैं इनसे, पेस्टिसाइड से। देखें क्या है इसके अंदर, जैसे एक इंसेक्टिसाइड की बात करते हैं डीडीटी, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, तो डीडीटी जो होता है ये रेसिस्टेंस, इंसेक्ट रेसिस्टेंस इंक्रीज होता चला जाता है डीडीटी के लिए। जैसे पहले जितना इफेक्ट होता था अब उतना इफेक्ट नहीं होता, हालांकि अब डीडीटी को बैन बैन भी कर दिया गया है। तो डीडीटी का ये इफेक्ट ओवरकम करने के लिए इससे कुछ ज्यादा स्ट्रॉन्ग पेस्टिसाइड यूज करते हैं, जैसे एल्ड्रिन, डाई एल्ड्रिन, ये यूज करते हैं, एल्ड्रिन एंड डाई एल्ड्रिन डीडीटी के ऊपर। अब डीडीटी यूज नहीं करते हैं। These days herbicide such as sodium chlorate and sodium arsenate, इनका भी यूज किया जाता है, ठीक है ना। लेकिन ये जो कुछ हर्बिसाइड्स जो होते हैं, ये जो होते हैं बर्थ डिफेक्ट्स भी कॉज करते हैं, बर्थ डिफेक्ट, ठीक है ना, बर्थ डिफेक्ट जो है इनसे आने लग जाते हैं। नेक्स्ट देखें इसके बाद में इंडस्ट्रियल वेस्ट। इंडस्ट्रियल वेस्ट की अगर बात करें तो दो तरह के इंडस्ट्रियल वेस्ट होते हैं, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट और bio non degradable, non biodegradable. Biodegradable waste जो है वो कहां से इसमें इंडस्ट्री में मिलेंगे अपने को? कॉटन मिल्स, कॉटन एक नेचुरल पॉलीमर जो है, cotton mills, paper mills and textile factories, इनसे जो वेस्ट निकलेगा वो तो है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, और दूसरा है non biodegradable waste. Non biodegradable waste ये कहां से मिलेगा? ये जो पावर प्लांट होते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट वगैरह जो होते हैं, थर्मल पावर प्लांट जो होते हैं, या आयरन प्लांट, स्टील प्लांट, इन सबसे जो वेस्ट निकलता है ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो होता है ये ज्यादा हार्मफुल होता है, क्योंकि बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो होता है इसको तो हम रिसाइकिल कर सकते हैं।
नेक्स्ट इसके बाद है nowadays fly ash and slag from steel industry. तो स्टील इंडस्ट्री में जो स्लैग मिलता है, सिलिकेट जो मिलते हैं, इसके अलावा जो फ्लाई ऐश जो होता है, अब इनका यूज होने लगे हैं आजकल, और इनका यूज करते हैं सीमेंट इंडस्ट्री में। सीमेंट बनाने में फ्लाई ऐश की सीमेंट बन जाती है, तो सीमेंट बनाने में इनका यूज हम करते हैं, तो ये यूटिलाइजेशन हो जाता है, ये अच्छी बात है। Fuel obtain from plastic waste, plastic waste से भी फ्यूल बनता है जिसका ऑक्टेन नंबर भी बहुत हाई होता है। ऑक्टेन नंबर यानी जो पेट्रोल क्वालिटी को मेजर करते हैं, तो यहां पर हम कह रहे हैं fuel obtain from plastic waste has high octane rating. Octane rating जितनी ज्यादा होती है वो फ्यूल उतना ही अच्छा माना जाता है। और यहां पर हम देखें इसको हम एक नाम देते हैं ग्रीन फ्यूल। ग्रीन फ्यूल जो प्लास्टिक वेस्ट से जो ऑब्टेन हो, यानी एक अच्छा यूज है प्लास्टिक वेस्ट का। नेक्स्ट इसके बाद में देखें वेस्ट मैनेजमेंट। जो भी हमें वेस्ट मिल रहा है, इंडस्ट्री वेस्ट या हाउस होल्ड वेस्ट, जो भी इसका मैनेजमेंट प्रॉपर होना चाहिए। तो यहां पर हम देखें the improper disposal of waste is one of the major cause of environmental degradation. तो यहां पर हम देखें जो इम्प्रॉपर जो मैनेजमेंट होता है, डिस्पोजल होता है वेस्ट का, यही एक मेन सोर्स होता है किसका, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन का। हम कहते हैं कि एनवायरमेंटल एनवायरमेंट जो है वो आजकल खराब हो रहा है वेस्ट की वजह से, इंडस्ट्री की वजह से। वो क्यों हो रहा है? क्योंकि उसका जो डिस्पोजल है वो प्रॉपर नहीं हो रहा। अगर हम इसको प्रॉपर वे में इसको डिकम्पोज करें या डिस्पोज करें तो हम इस एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन से बच सकते हैं। और इसके लिए गवर्नमेंट ने, इंडियन गवर्नमेंट ने दो प्रोग्राम रिलीज किए हैं और वो प्रोग्राम के नाम है Swachh Bharat mission rural sorry urban and Swachh Bharat mission Gramin. तो ये दो जो है स्वच्छ भारत अभियान जिसको हम बोलते हैं, मिशन जो बोलते हैं, ये लॉन्च किए गए हैं वेस्ट मैनेजमेंट के लिए। देखिए नेक्स्ट इसके बाद में ग्रीन chemistry. ग्रीन chemistry यानी कि यहां ग्रीन chemistry का मतलब क्या है, वैसे नाम से पता चले तो भाई जहां पर ग्रीनरी हो, यहां उसका मतलब दूसरा है। यहां है ग्रीन chemistry मतलब ए वे ऑफ थिंकिंग। तो यहां पर हम कहें it's a way of thinking and it about utilization of existing knowledge and principles of chemistry and other science to reduce the adverse impact on environment. यानी जितनी हम chemistry पढ़ते हैं, जो chemistry की नॉलेज है, अदर साइंसेज की जो नॉलेज है, अगर इस नॉलेज का यूज हम एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन या एनवायरमेंट को जो हम कहें स्पॉइल होने से बचाने में अगर लगाते हैं, अगर हम कुछ इसके बारे में सोचते हैं कैसे इसको चेंज किया जाए, तो इसी को बोलते हैं ग्रीन chemistry. यानी ग्रीन chemistry एक थिंकिंग है कि कैसे हम एनवायरमेंट को अच्छा रखें, बढ़िया बनाए रखें। इसके कुछ एग्जाम्पल देखें, जैसे टेट्राक्लोरोइथीन, ये पहले यूज होता था ड्राई क्लीन के अंदर, इसको परक्लीन भी बोलते हैं, perchlene and triclene, these are used in dry clean. तो इसको ड्राई क्लीन में हम यूज करते हैं एज ए सॉल्वेंट, यूज करते थे। अब इसकी जगह हम क्या यूज करते हैं, क्योंकि ये सस्पेंडेड कार-, कार्सिनोजन है, ये एक कार्सिनोजन है, तो इसका हार्मफुल इफेक्ट हुआ। अब इसकी जगह हम यूज करते हैं liquefied carbon dioxide with a suitable detergent, liquefied CO2 use करते हैं विद ए सुटेबल डिटर्जेंट। तो ये हमने एक तरह से कार्सिनोजेनिक इफेक्ट था उसको रिड्यूस कर दिया। तो जैसे ही यहां पर हमने हार्मफुल इफेक्ट को बेनिफिशियल में कन्वर्ट कर दिया, वैसे ही कुछ और है जैसे क्लोरीन गैस। क्लोरीन गैस की अगर हम बात करते हैं तो क्लोरीन गैस जो है इसका यूज पहले करते थे ब्लीचिंग पाउडर की फॉर्म, ब्लीचिंग एजेंट की तरह, ब्लीचिंग एजेंट, और ब्लीचिंग एजेंट किसमें, पेपर में, तो पेपर को ब्लीच करने में काम में लेते थे। लेकिन अब हम काम में लेते हैं इसकी जगह hydrogen peroxide, hydrogen peroxide with suitable catalyst. तो हम ये क्या कर रहे हैं, कुछ मॉडिफिकेशन, कुछ चेंज कर रहे हैं, कुछ ऐसे चेंज जो एनवायरमेंट को अच्छा बनाए रखें। नेक्स्ट है इसके बाद में इथेनॉल जो होता है उसको हम इथीन के कमर्स ऑक्सीडेशन वन स्टेप में भी बना सकते हैं। एक सिंगल स्टेप में इथीन से हम यहां पर इथेनॉल बना सकते हैं पैलेडियम या कॉपर इसमें कैटलिस्ट की हेल्प से। नेक्स्ट इसी के बाद कुछ और पार्ट्स हैं जैसे टेमेरिंड। टेमेरिंड का जो सीड्स होते हैं उसका जो आउटर कवरिंग होता है, कर्नेल जो होता है, इसका यूज हम करते हैं found to be effective to make water clean, water को क्लीन करने में इसको काम में लेते हैं। टेमेरिंड के जो कर्नेल होते हैं, हल्दी के जो बाहर का कवरिंग होता है, इसको हम यूज कर सकते हैं, छिलके जो होते हैं इनको। तो यहां पर हम देखें जो ग्रीन chemistry है, क्या है ये ग्रीन chemistry, हम लास्ट में वापस इस लाइन को देख रहे हैं। Green chemistry is a cost effective approach, cost effective approach which involve reduction in material energy consumption and waste generation, ठीक है ना। तो यहां पर हम देखें तो ग्रीन chemistry क्या है, एक इफेक्टिव अप्रोच है एनवायरमेंट को क्लीन रखने के लिए, और जो, अ, मटेरियल जो है इनका रिडक्शन, जो ये सब है कंजप्शन, एनर्जी कंजप्शन, इन सबको ध्यान में रखते हुए कि मटेरियल का जो वेस्ट हो रहा है उसका कंजप्शन हो जाए, रिसाइकल हो जाए, ये सब इसके अंदर आते हैं। तो यहां पर देखें ये था environmental chemistry जो हम इकोलॉजी में बायो के अंदर और डिटेल में इसको स्टडी करते हैं। तो उम्मीद करते हैं चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। Thank you students.